Hello guys, welcome to my YouTube channel. इस वीडियो में मैं कंपैरिजन करने वाला हूं Fire-Boltt Rage smart watch versus boAt Wave Lite smart watch. Comparison में side by side build quality हो गई, किसके अंदर आपको ज़्यादा बैटरी लाइफ देखने को मिल जाता है, कनेक्टिविटी की बात हो गई, कॉलिंग फंक्शन हो गया, यूआई डिजाइन हो गया, वो सारी चीज़ें इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ। तो आप भी सोचो कोई अच्छी सी स्मार्ट वॉच परचेस करने के लिए आपका बजट अराउंड फिफ्टीन हंड्रेड रुपीज से लेकर टू थाउजेंड रुपीज के बीच में। तो ये Fire-Boltt वाली मैंने परचेस की थी सेवनटीन नाइनटी नाइन का। अमेजोन पे डिफरेंट डिफरेंट सेलर है, सेम ये कोई एटीन नाइनटी नाइन, कोई टू थाउजेंड, कोई टू थाउजेंड वन हंड्रेड का सेल कर रहा है। जो Best Seller रहेगा उसका लिंक आपको मैं डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दूंगा। जब मैंने परचेस किया ऑफर भी चालू था, तो हो सके आपको भी कम प्राइस में मिल जाए। आप एक बार डिस्क्रिप्शन चेक कर लेना, प्राइस अप एंड डाउन भी होते रहता है। बूट लाइट वाली मैंने परचेस की थी सिक्सटीन हंड्रेड नाइनटी नाइन का, इसका भी डिफरेंट डिफरेंट सेलर है, जो Best Seller रहेगा उसका लिंक आपको मैं डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दूंगा। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं चार्जिंग केबल के बारे में। तो कुछ इस टाइप का आपको ओवरऑल चार्जिंग केबल देखने को मिल जाएगा। ये वाला है बूट का, ये वाला है Fire-Boltt का। पिंस ऑलमोस्ट दोनों के सेम है, पूरी की पूरी मैग्नेट अटैच देखने को मिल जाता है। वायर की क्वालिटी की बात करें ऑलमोस्ट पूरे के पूरे सेम दिए गए। लेंथ की बात करें अराउंड टू फीट के करीब चार्जिंग केबल की लेंथ है। तो इसे हम रख देते हैं साइड में। अब बात कर लेते हैं स्मार्ट वॉच के डिजाइन की। तो स्ट्रैप की बात करें दोनों सिलिकॉन मटेरियल से स्ट्रैप बने हुए हैं, डिफरेंट डिफरेंट कलर वेरिएंट में अवेलेबल है। सभी के लिंक आपको मैं डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दूंगा। तो आपको मैट फिनिश ओवरऑल स्ट्रैप पे देखने को मिल जाता है। इधर ही आपको हंड्रेड परसेंट स्टेनलेस स्टील दिया गया, इधर बूट और इधर Fire-Boltt की ब्रांडिंग दी गई है बकल पे। इस साइड में कुछ इस टाइप के स्ट्रैप है, बैक साइड से कुछ इस टाइप के स्ट्रैप शो होते हैं। तो दोनों ऑलमोस्ट पूरे के पूरे सेम स्ट्रैप है। ये वाला सिंपल स्ट्रैप है, इसके अंदर थोड़े से टेक्सचर और पैटर्न्स बने हुए हैं। बैक साइड में सेंसर की बात करें तो बूट वाले का सेंसर कुछ इस टाइप का, Fire-Boltt का सेंसर कुछ इस टाइप का है। इसके अंदर आपको इधर चार्जिंग का पॉइंट देखने को मिल जाता है। इधर Fire-Boltt की ब्रांडिंग, साइड की डिजाइन की बात करें तो इधर बूट का बटन दिया गया, इधर Fire-Boltt का बटन दिया गया। ये ग्लॉसी फिनिश है, बूट वाला हमारा मैट फिनिश है। बॉडी की बात करें बूट वाला आपको मेटल की बॉडी देखने को मिल जाती है, वही Fire-Boltt का आपको पॉलीकार्बोनेट की बॉडी देखने को मिल जाती है। अब Display रेशियो की बात करें तो इतना आपको बूट का रेशियो देखने को मिल जाएगा। वन पॉइंट नाइन इंच के करीब Display दिया गया है। Display काफी ब्राइट है बूट का, और Fire-Boltt का भी काफी अच्छा ब्राइट Display देखने को मिल जाता है। अब Display रेशियो की बात करें तो इतना आपको साइड में बॉर्डर्स देखने को मिल जाएगा। अब जैसे कि मैं टॉर्च चालू कर देता हूँ तो आपको अंदाजा हो जाएगा कितना आपको बॉर्डर और कितना Display का रेशियो है। ओवरऑल Display की बात करें आपको ग्लॉसी फिनिश देखने को मिल जाएगा, टीएफटी Display देखने को मिल जाता है, बहुत ही अच्छा और ब्राइट है। बाहर आप कभी भी यूज करोगे तो इस तरह आपको रख के यूज करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। अब यूआई डिजाइन की बात करें तो बूट का यूआई डिजाइन सबसे पहला शो करता हूँ। राइट स्वाइप करने पे आपको मैसेज के ऑप्शंस देखने को मिल जाते हैं। इसके बाद में लेफ्ट स्वाइप करने पे स्पोर्ट, ब्रीथ हो गया, कैलोरी हो गया, S P O two, stop watch, find my phone, screen time out, watch faces, ये सारे ऑप्शंस आपको देखने को मिल जाएंगे। प्रेस करने पे आप बैक मूव हो गए, इसको टर्न करने पे कोई भी फंक्शनैलिटी नहीं दी गई है। नीचे स्वाइप करने पे आपको स्पोर्ट्स का ऑप्शन हो गया, हार्ट रेट हो गया, स्लीप हो गया, वेदर, म्यूजिक, ये ऑप्शन दिए गए। ऊपर स्वाइप करने पे क्विक मेन्यू के ऑप्शंस दिए गए, जैसे कि स्पोर्ट्स के हो गए, ब्राइटनेस हो गया। फॉर एग्जांपल आपको ब्राइटनेस वगैरह कम करना तो आप ब्राइटनेस कम ज्यादा भी कर सकते हो। इसके बाद में फिर आपको D N D, do not disturb, about us, कोड, म्यूजिक और सेटिंग का ऑप्शन है। सेटिंग के अंदर भी सारे के सारे ये ऑप्शंस देखने को मिल जाते हैं, जिसके अंदर स्पोर्ट, ब्रीथ, कैमरा वगैरह और स्क्रीन टाइम आउट का भी ऑप्शन दिया गया है। अब नेक्स्ट यूआई की बात कर लेते हैं फायर बोल्ट वाले की। तो फायर बोल्ट के राइट साइड में स्वाइप करने पे आपको टुडे के ऑप्शन, हार्ट रेट हो गया, स्लीप हो गया, ट्रेनिंग के अंदर जो कि स्पोर्ट्स और वेदर के ऑप्शन दिए गए हैं। ऊपर स्वाइप करने पे क्विक मेन्यू, बैटरी सेवर का ऑप्शन दिया गया, वो आपको बूट के अंदर नहीं मिलेगा बैटरी सेवर का ऑप्शन। इसके बाद थिएटर मोड, टॉर्च का ऑप्शन हो गया, फोन को साइलेंट करना हो गया, ब्राइटनेस कम ज्यादा करना हो गया तो वो भी आप कर सकते हो। इसके बाद में आपको सेटिंग का ऑप्शन है, डायरेक्ट आप सेटिंग के अंदर मूव हो जाएंगे। नी-, नीचे स्वाइप करने पे message, step, sleep, training, heart rate, SpO2, weather, shutter, players और इसके अंदर गेम दिया गया जो कि बूट के अंदर गेम नहीं है। सेटिंग के अंदर stop watch, alarm, timer, brightness, vibration, vibration को आप ऑन ऑफ करना चाहते हो वाइब्रेशन ऑन ऑफ कर सकते हो। वही बूट के अंदर कोई भी आप वाइब्रेशन ऑन ऑफ का ऑप्शन नहीं देखने को मिलता है। अब राइट साइड में स्वाइप करने पे मेन्यू के ऑप्शन दिए गए। इस मेन्यू को आपको किस तरह एक्सेस करना है, जैसे कि फॉर एग्जांपल आपको सेटिंग को एक्सेस करना है तो सेटिंग पे आप क्लिक करोगे तो सेटिंग का ऑप्शन बीच में आएगा, इसके बाद में सेटिंग को एक्सेस कर सकते हो। उसी तरह आप कोई भी डायरेक्ट मेन्यू पे क्लिक करके एक्सेस नहीं कर पाओगे। अभी म्यूजिक को एक्सेस करना है, इस पर क्लिक करूंगा, ये बीच में आएगा, बाद में बीच में टैप करना पड़ेगा। कुछ इस टाइप का यूआई बनाया गया है। तो यूआई की बात करें तो मुझे फायर बोल्ट वाले की यूआई थोड़ी सी ज्यादा बेहतरीन लगी। बैटरी लाइफ की बात करें दोनों के अंदर सेवन डे का बैटरी लाइफ इन्होंने मेंशन किया हुआ है, पर मैंने इन्हें यूज किया जो कि आप एप्लीकेशन के साथ में कनेक्ट करके यूज करोगे तो फाइव से सिक्स डे बैटरी लाइफ देखने को मिलेगा। इसके बाद में इनकी पूरी बैटरी डाउन हो जाएगी। और भी ज्यादा आप नोटिफिकेशन जो कि ऑन करते हो, जैसे कि सारे के सारे नोटिफिकेशन, ईमेल हो गया, व्हाट्सअप हो गया, टेलीग्राम हो गया, सारी चीजें आप ऐप के थ्रू कनेक्ट करके ऑन करके रखते हो तो चार दिन तक की बैटरी लाइफ मिलेगी। और ये सभी वॉच के साथ में होता है, जितना बॉक्स में मेंशन रहता है उतना नहीं रहता। नॉर्मल आप स्टैंडर्ड मोड में यूज कर रहे हो, ब्लूटूथ से कभी कभार कनेक्ट कर रहे हो वॉच जो कि स्मार्टफोन के साथ में, तो आपको सेवन डे में भी सेवन डे से ज्यादा की बैटरी लाइफ आराम से मिल जाएगी। अब इनके मैं एप्लीकेशन भी शो कर देता हूँ। फायर बोल्ट वाले के लिए डीए फिट, बूट वाले के लिए बूट वेरेबल एप्लीकेशन है। डीए फिट एप्लीकेशन को ओपन करने पे नीचे आपको मेन्यूज के ऑप्शंस देखने को मिल जाते हैं, जैसे कि ये तीन ऑप्शन दिए गए। सबसे पहले आपको स्टेप हो गया, हार्ट रेट, स्लीप, ये सारे ऑप्शंस देखने को मिलेंगे। इसके बाद में फिर आपको वॉच कनेक्ट हुआ तो ऊपर दिखेगा watch faces, notification, alarm, shutter, other के ऑप्शन है। अदर के अंदर बहुत सारे डिफरेंट डिफरेंट और भी ऑप्शंस दिए गए हैं। आप इस एप्लीकेशन को डायरेक्ट डाउनलोड करके भी देख सकते हो। इधर profile, goal, Google fit, about का एप्लीकेशन के अंदर दिए गए हैं। तो बहुत ही सिंपल है एप्लीकेशन को यूज करना। डीए फिट वाले के अंदर वही बूट वेरेबल एप्लीकेशन को ऑन करके मैं शो करता हूँ। तो इधर आपको पांच मेन्यू के ऑप्शन दिए गए हैं। इसके बाद में इसके अंदर आपको स्टैटिस्टिक देखने को मिल जाता है, step count, calorie, heart rate, blood oxygen, sleep का, इसके बाद में नो एक्टिविटी, इसके बाद में आपको वॉच के ऑप्शंस देखने को मिल जाते हैं। इधर से आप वॉच को ऐड कर सकते हैं, रिमूव कर सकते हो। तो इधर ऐड वॉच पे क्लिक करके आप अपने बूट वाली वॉच को सेलेक्ट कर सकते हो। लास्ट वाले के अंदर प्रोफाइल का ऑप्शन है, जिसके अंदर आपको बूट हेड, गूगल सेटअप और कस्टमर सपोर्ट का ऑप्शन दिया गया है। इधर वॉच फेस पे क्लिक करने पे डिफरेंट डिफरेंट वॉच फेसेस है, जो चाहे वो आप सेट कर सकते हो। फॉर एग्जाम्पल के लिए जैसे कि मैंने वॉच कनेक्ट कर लिया, मुझे ये वाला वॉच फेस चाहिए, जैसे मैं क्लिक करता हूँ सिंक हो जाता है। कस्टम या क्लाउड वॉच फेस पे क्लिक करके और भी डिफरेंट वॉच फेस मिल जाएगी। ऐप नोटिफिकेशन को ऑन करना है, ये सारे के सारे ऐप नोटिफिकेशन हमारे ऑन हो जाएंगे। तो दोनों के एप्लीकेशन ठीक ठाक देखने को मिल जाते हैं, काफी अच्छे खासे फीचर्स दिए गए। एक बहुत ही बड़ा डिफरेंट है वो है कॉलिंग फंक्शन का। कभी भी बूट वाले पे कॉल आएगा उस कॉल को आप ओनली कट कर सकते हो, साइलेंट नहीं कर सकते हो। वही फायर बोल्ट पे कोई भी कॉल आता है उस कॉल को आप साइलेंट भी कर सकते हो अपने वॉच से। फॉर एग्जाम्पल जैसे कि आपका फोन एक कमरे से या दूसरे कमरे में पड़ा हुआ है या फिर आप कार ड्राइव कर रहे हो, बाइक ड्राइव कर रहे हो, तो कोई भी कॉल आता है तो उसका कॉल आपको कट नहीं करना है, बस ओनली साइलेंट कर देना। तो इससे भी ऐसा ना लगे कि कॉल काट रहा है बार बार, तो आप डायरेक्ट अपने वॉच के थ्रू जो कि साइलेंट कर सकते हो। तो वो फीचर बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट रहता है साइलेंट करने का, जो कि बूट के अंदर नहीं है। क्या पता इन फ्यूचर जो कि यूआई अपडेट होगा तो उसके अंदर ये साइलेंट करने का भी फीचर दे दे। स्पोर्ट्स की बात करें, फायर बोल्ट वाले के अंदर काफी ज्यादा स्पोर्ट्स मोड दिए गए हैं एज कंपेयर टू बूट वाले के अंदर आपको 20 के करीब स्पोर्ट्स मोड देखने को मिल जाते हैं। सो ऑलमोस्ट दोनों वॉच के बारे में जितना हो सके उतना मैंने इस वीडियो में बता दिया। कुछ भी डाउट रहेगा आप मुझे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो। लास्ट क्वेश्चन आता है दोनों में से कौन सी परचेस करनी चाहिए, तो मेरे हिसाब से यूआई की बात करें, एप्लीकेशन की बात करो, जो कॉलिंग का फंक्शन है, इस बेस पे फायर बोल्ट वाला आप परचेस करोगे ज्यादा यूजफुल रहेगा एज कंपेयर टू बूट वाला। आपको बिल्ड क्वालिटी में काफी ज्यादा प्रीमियम दिया गया है, पर जो कि यूआई हो गया या फिर इसके एप्लीकेशन की बात कर ले या फिर इसके कॉलिंग का जो फंक्शन हो गया वो थोड़े से मुझे फायर बोल्ट वाले से कम लगे। तो जैसे कि फायर बोल्ट वाला मैंने परचेस किया था 1799 का या फिर 1899 का भी इसका प्राइस अभी चालू है, तो इसका लिंक आपको मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, तो आप एक बार डिस्क्रिप्शन चेक कर लेना। प्राइस अप एंड डाउन भी होते रहता है और अमेजोन पे बहुत सारे डिफरेंट डिफरेंट सेलर है। और बूट वाला मैंने परचेस किया था 1699 का, इसके भी डिफरेंट डिफरेंट सेलर है। जो Best Seller है उसके लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। जब मैंने परचेस किया ऑफर भी चालू था, तो हो सके आपको भी कम प्राइस में मिल जाए। आप एक बार डिस्क्रिप्शन चेक कर लेना, प्राइस अप एंड डाउन भी होते रहता है। और ये वीडियो आप 2022 या फिर 2023 में देख रहे हो तो सिक्स सिक्स मंथ में हमारे वॉच अपडेट होते रहते हैं। जो लेटेस्ट वाला रहेगा इनकी लिंक भी डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, तो आप एक बार डिस्क्रिप्शन जरूर चेक कर लेना। तो आप आपको वीडियो अच्छा लगा रहेगा, वीडियो अच्छा लगा जाता है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए। ऐसे और भी इंटरेस्टिंग वीडियो चाहिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you so much for watching this video.